नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है डीवी नियूस वे जर्मनी की रक्ष्रा मंत्री वोरिस पिस्टोरियस आज चार दिन के दौरे पर भारत आ रहे हैं वो रक्ष्रा मंत्री राष्रा सेह से मुलाकात करेंगे इस दौरान दौनों देशों के बीच प्रोजेक्ट 751 के तहट 43,000 करोर रुपए की लावत की 6 एडवांस्ट डीजल इलेक्ट्रिक पंडुपियों की डील हो सकती है सांती दौनों नेताओं के बीच एयर डिफेंस सिस्टम और ड्रोन्स की तकनीक में सहीयोग पर भी चर्चा होगी इससे पहले सिंगपूर में शांगरी लाग डायलोग के बाद उन्होंने कहा भारत की रूसी हतियारों पर निर्भरता जर्मनी के पक्ष में नहीं है वहीं पिस्टोडियस ने अपने बयान में कहा कि भारत लंबे समय से डिफेंस से जुड़ी जरुवतों के लिए रूस पर निर्भर रहा है वहीं 2022 के शुरुआत में यूक्रेन जंक शुरू होनी के बाद भारत कम दाम में रूस कच्चे तेल का प्रमुख दावेदार बन गया है